एवरीवन, मेरे चैनल Damad ki Rasoi में आपका फिर से बहुत स्वागत है। आपकी बार मैं पहली होली दामाद के साथ मना रही हूँ और मैं अपने हाथों से अपने दामाद को gujia बना के खिलाऊँगी और आपको भी शेयर करूँगी। आपको अगर मेरा video पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, SUBSCRIBE करना ना भूलिएगा बेल आइकन के साथ। और मेरी तरफ से आप सभी को होली की बहुत बहुत शुभकामनाएँ।
यहाँ पर मैंने gujia बनाने के लिए 500 ग्राम खोया ले रखा है। इसको मैं पहले कढ़ाई में अच्छे से भून लूँगी। खोया गर्म होते ही ये घी छोड़ने लगता है और भूनने लगता है। इसको बराबर चलाते रहूँगी और जब तक ये अच्छे से भून ना जाए। खोया अगर अच्छे से भून लेंगे तो gujia बहुत दिनों तक चलती है और खोया अच्छा भुना नहीं होता तो gujia जल्दी ख़राब होने लगती है। देखिए खोया अब भुनने लगा है और इसका रंग भी बदलने लगा है। अब मेरा खोया भुन गया है। इसको अब मैं ठंडा करने के लिए रख लूँगी। कम से कम 20 मिनट के लिए मैं इसको रख दूँगी। तब तक मैं आटा बनाने की तैयारी करती हूँ। ये मैंने आटा 300 ग्राम लिया है। इसमें पहले घी डालूँगी। मैंने अपने अंदाज से घी लिया है क्योंकि घी अगर ज़्यादा हो जाएगा तो gujia फटने लगती है, इसलिए घी को थोड़ा-थोड़ा करके डालें। मैंने भी घी को थोड़ा-थोड़ा करके इसमें डाल रही हूँ और बार-बार इसको हाथ में बांध कर देखूँगी कि आटा हाथ में अच्छे से बंध रहा है तो फिर घी को नहीं डालूँगी। अब घी को हाथों की सहायता से मसल मसल कर पूरे आटे में मिक्स करूँगी, जिससे घी पूरे आटे में अच्छे से मिक्स हो जाए, क्योंकि आटे में गांठ ना बन जाए। जितना अच्छे से मसलेंगे उतना ही अच्छे से बनेगा। इस देखिए इसमें मेरा घी कितना परफेक्ट मिक्स हुआ है और कितने अच्छे से बंध रहा है। आटे को गूंदने के लिए मैंने गुनगुना पानी लिया है जो कि एक कप है, क्योंकि गुनगुने पानी से आटे में गांठ नहीं पड़ती है और इस आटे को अच्छे तरीके से हाथों की सहायता से मसल मसल कर तैयार करना पड़ता है। आप इसको जितना मसलेंगे उतने ही आटा सॉफ्ट और अच्छा बन जाता है और gujia बनाने में ये फटता भी नहीं है और gujia अच्छी बनती है। और मैंने एक कप पानी लिया था, लेकिन उस पानी में मेरा थोड़ा बच गया है। अब मेरा आटा अच्छे से सेट हो गया है। इसको मैं गीले कपड़े से ढककर 15-20 मिनट के लिए छोड़ दूँगी। अब मैं देखूँगी खोया ठंडा हो गया है कि नहीं।
मेरा खोया ठंडा हो गया है, मैं इसमें भूरा शक्कर मिक्स करूँगी। आपके पास भूरा शक्कर ना हो तो आप शक्कर को मिक्सी में पीस करके भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं 500 ग्राम खोए में 500 ग्राम शक्कर डालती हूँ, लेकिन आप शक्कर को थोड़ा-थोड़ा करके डालें क्योंकि किसी को gujia कम मीठी पसंद होती है, किसी को ज़्यादा, तो आप अपने अनुसार शक्कर मिक्स करें। शक्कर को डालकर अच्छे से मिक्स कर लें जिससे खोया दानेदार बन जाए। आप अपने मनपसंद ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं, लेकिन मैं सिर्फ इसमें चिरौंजी और पिसी छोटी इलायची डालती हूँ क्योंकि किशमिश और पिसी गरी से gujia जल्दी ख़राब होने का डर होता है। अगर आप इसमें सिर्फ चिरौंजी और इलायची डालेंगे तो gujia ज़्यादा दिन तक चल सकती है। मैंने 100 ग्राम चिरौंजी ली है और इसको मैं पूरे खोए में मिक्स कर लूँगी और दो चम्मच पिसी इलायची डालूँगी और खोए को अच्छे तरीके से पूरा मिक्स कर लूँगी। मैंने एक कटोरी में दो चम्मच मैदा लिया है, इसका मैं एक घोल बना लूँगी। देखिए इतना ही पतला घोल होना चाहिए। अब मेरे आटे को भी 15-20 मिनट हो गए हैं और मैं उसे खोलकर देख लूँगी और इसको फिर से मसल कर सेट कर लूँगी। थोड़े से घी को चौकी और बेलन में लगा लूँगी और हाथों में भी लगा लूँगी। अब मैं gujia के लिए छोटी-छोटी लोई बनाऊँगी और इस लोई को अच्छे से हाथों की सहायता से गोल-गोल बना लूँगी। मैं आपको दो तरीके की gujia बनाकर दिखाऊंगी। पहले गोल गोल करके पूड़ी के आकार का बना लूँगी, फिर सांचे में रखूंगी और इस सांचे की किनारी में मैं मैदे का घोल लगाऊंगी। अब मैं इसमें एक चम्मच खोया भरूंगी और ध्यान से बंद करूंगी जिससे gujia फटे ना।
अब मैं इस आपको दूसरी gujia बनाकर दिखाऊंगी। इसको भी पूरी के आकार से बनाऊंगी और हाथ में रखकर इसकी किनारी में मैदे का घोल लगाकर इसमें एक चम्मच खोया भरूंगी और अच्छे से बंद करके गुठूंगी। देखिए कितने अच्छे से गुठ गई है। अब मेरी gujia बन गई है। मैंने पहले से ही गैस में रिफाइंड गरम करने के लिए रख दिया था। अब मैं देखूंगी कि मेरा रिफाइंड गरम हुआ है या नहीं। इसमें थोड़ा सा मैदा डालकर चेक करूंगी। देखिए ये मैदा मेरा ऊपर की ओर आ गया है। इससे मालूम होता है कि मेरा रिफाइंड गरम हो गया है। अब मैं इसमें एक एक करके gujia डालूंगी और एक तरफ अच्छे से सिक जाने के बाद इसको मैं पलटूंगी। अब मेरी एक तरफ gujia सिक गई है। अब मैं इसे पलट लूँगी और अच्छे से इसको पलट पलट कर मैं सेकूंगी। अब मेरी gujia बन गई है। इसे मैं टिश्यू पेपर में निकाल लूँगी। इस तरीके से मैं सारी gujia बना लूँगी। अब मेरी सारी gujia बन गई हैं और सबसे पहले अपने दामाद को खिलाऊंगी। और मेरे दामाद की फरमाइश है कि gujia के साथ ठंडाई भी होनी चाहिए, क्योंकि उसका कहना है कि ठंडाई और gujia के बिना होली फीकी है। नेक्स्ट video में मैं ठंडाई शेयर करूंगी। अगर आपको मेरा video पसंद आया हो तो लाइक शेयर SUBSCRIBE करना ना भूलें। अब मैं आपको एक gujia तोड़ के दिखाऊंगी कि कितनी अंदर से सॉफ्ट और मुलायम बनी है। देखिए, और आप सभी को मेरी तरफ से होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। Bye bye.